केपर्स के पौधे के बारे में केपर्स का पौधा बहुत ही छोटे साइस का होता है ये लग भग मटल के पौधे जितनी ही कलिया होती है और इसके अंदर नीबू का फ्लेवर होता है ये वैसे तो बहारी देशों में पाया जाता है और वही पर बहुत सी क्यूजीन में इसको प्रियोग भी किया जाता है लेकिन क्या आप जानते हैं कि केपर्स के बहुत सारे स्वास्ते लाग भी है और सौंदर्य लाग भी है चले आज जानते हैं केपर्स के पौधे के कुछ स्वास्ते रागों के बारे में विस्तार से दोस्तो अगर आपको आपकी बॉड़ी के अंदर विटिमिन A और विटिमिन K की कमी लगती है तो आप केपर्स का सेवन कर सकते हैं अपनी सालेट के रूप में या फिर अपने खाने के रूप में भी क्योंकि इसके अंदर नीमगु का फ्लेवर होता है इसलिए इसके अंदर थोड़ी सी खटास भी होती है अगर आपको खट्या खाना बहुत पसंद है तो आप केपर्स को अपनी डाइट में या फिर अपने खाने के अंदर शामिल कर सकते हैं अगर आपको मलत्या करते समय बहुत ज्यादा परिशानी होती है तब भी आपको केपर्स का सेवन करना चाहिए या आपके पूरे बॉडी के इंटर्नल सिस्टम को बेटर बना कर मलत्या करने में जो भी परिशानी होती है उन्हें दूर करने में आपकी काफी मदद करेगा इसी के साथ साथ अगर आपको बहुत ज्यादा पेट दर्ग की समस्या है अगर आपका खाना सही तरीके से नहीं पच रहा है तो इन सारी समस्याओं को भी ठीक करना केपर्स की ही जिम्मेदारी है अगर आपके चहरे पर बहुत ज्यादा pigmentation है बहुत ज्यादा मुहा से निकलते हैं तो आप Capers का सेवन कर सकते हैं क्योंकि यह हमारी पाचन क्रिया को काफी ज्यादा स्वस्त बनाता है और जब भी हमारे चहरे पर मुहा से निकलते हैं तो वो हमारे पेट की ही दिक्कत की वज़े से होते हैं इसलिए आपको Capers का सेवन करना चाहिए यह आपके पेट को संतुष्ट और स्वस्त बनाएगा जिसकी वज़े से चहरे पर मुहा से कभी नहीं आएंगी सो दोस्तों देखा आपने चोटा सा Capers का पहदा बड़े बड़े काम करता है और आपको बिमारियों से भी बचाता है मेरी ब्यूटी और हेल्ट से रिलेटिड वीडियो को देखने के लिए यूट्यूब पर लाइप, शेर और सबस्क्राइब कीजिए